श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। shraddh paksh me guruji pandit pradeep mishra ji द्वारा ग्राम कांटा कुरुदेह kukrel dhamtari chattisgarh में shraadh स्पेशल shivmahapuran katha शुरू हो गई है और आज 20 सितंबर पहले दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। यह 5 divsiya shivmahapuran katha है जो कि 20 से 25 september तक दोपहर के 1 बजे से 4 बजे तक aastha और youtube के माध्यम से देखी जा सकती है। aaj ki katha me guruji pandit pradeep mishra ji ने shraddh paksh से जुड़ी हुई नई जानकारियाँ दी हैं और कुछ उपयोगी उपाय बताए हैं। shraddh paksh me darne walo ko guruji ने क्या कहा है और shraddh paksh का mahatv का वर्णन आज गुरुजी ने किया है और shraddh paksh के 4 bilkul naye upayo की जानकारी हमें दी है, जिसमें 2 chawal ke daane और 1 kalash jal wala vishesh upay शामिल है जिसे आपको विशेष तरीके से करना है। उपाय हम आपको इसी वीडियो के अंत में करके भी बताएंगे ताकि उपाय देखकर समझने में आपको आसानी हो। आज 20 सितंबर पहले दिन की shivmahapuran katha जो कि dhamtari chattisgarh में चल रही है, इस कथा में गुरु जी ने कुल 22 उपाय पत्र और उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। अगर किन्हीं कारणवश आपने aaj ki katha नहीं सुन पाई है तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त होने वाला है। बढ़ते हैं aaj ki katha की पहली विशेष जानकारी की ओर। कथा शुरू होते ही गुरुजी ने कहा, आपको मनुष्य की देह प्राप्त हुई है तो यह भगवान की भक्ति करने के लिए मिली है। यह 5 दिन की shivmahapuran katha हम 5 इंद्रियों को भगवान की कथा में ले जाकर छोड़ दें, शिव भक्ति हमारे अंदर कैसे आ सकती है, उसे लाने का हमें प्रयास करना चाहिए। बढ़ते हैं aaj ki katha की दूसरी विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, शिव महापुराण कथा साधारण कथा नहीं है, इसमें बाबा आपकी पूरी परीक्षा लेते हैं और पूरी परीक्षा के साथ ही यह कथा पूर्ण हो पाती है। क्योंकि हमने आपको पहले भी कहा है कि परीक्षा लेना भोले बाबा का काम है, प्रतीक्षा करना आपका काम है। और आपको यह सोचना चाहिए कि बाबा जो भी परीक्षा लेंगे वह मैं दूंगी और आगे सब बाबा संभाल लेंगे। बढ़ते हैं aaj ki katha की तीसरी विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, अभी चल रहा है shraddh paksh. shraddh paksh का महत्व है श्रद्धा और विश्वास। और आपने अपने गुरु, अपने माता-पिता, अपने पूर्वजों के प्रति, अपने घर के बड़ों के प्रति आपकी कितनी श्रद्धा है। दुनिया के लोग कहते होंगे कि अगर हम अपने पितरों का स्मरण ना करें तो हमारे पितृ हमसे रुष्ट हो जाते हैं। पर शिव महापुराण की कथा कहती है, कोई कहे नाखून मत काटना पितृ रुष्ट हो जाएंगे, ज़्यादा महिलाएं श्रृंगार ना करें नहीं तो पितृ रुष्ट हो जाएंगे, कोई नए कपड़े मत लेना नहीं तो पितृ रुष्ट हो जाएंगे। ऐसा लोग कहते हैं, पर ऐसा सच नहीं है। सबसे पहले तो हमें यह समझना है कि shraddh paksh क्या है। शिव महापुराण की कथा कहती है पितृ बुरे नहीं होते हैं। shraddh paksh का महत्व होता है आपका पूरा विश्वास और आपकी पूरी श्रद्धा। बढ़ते हैं aaj ki katha की चौथी विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, अभी व्हाट्सएप खोलो तो उसमें कई लोग कई प्रकार की बातें देखने को मिलेगी कि अब श्राद्ध पक्ष शुरू हो गया है, अब ब्राह्मण श्राद्ध का भोजन करने रोज जाएंगे। कई लोग ब्राह्मण की तुलना कौए से करते हैं, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गायत्री करने वाला ब्राह्मण, वेद पाठ करने वाला ब्राह्मण, संध्या करने वाला ब्राह्मण की तुलना किसी से साधारण इंसान से नहीं की जाती, बल्कि उसकी तुलना स्वयं नारायण और ब्रह्मा से होती है। बढ़ते हैं aaj ki katha की पांचवी विशेष जानकारी की। गुरुजी ने कहा, पितृ आपका बुरा करेंगे ऐसा श्राद्ध में नहीं होता है। पितृ आपको श्राद्ध में श्राप देंगे ऐसा भी श्राद्ध का महत्व नहीं है। यदि आप कूर्म पुराण पढ़ेंगे, देवी भागवत पुराण पढ़ेंगे या फिर शिव महापुराण पढ़ेंगे तो आपको पढ़ने को मिलेगा कि पितृ पक्ष से अच्छा कोई पक्ष नहीं होता है। आपको इस पक्ष में पितरों के साथ साथ देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। बढ़ते हैं aaj ki katha की छठवीं विशेष जानकारी की ओर। अनीता बनभोर जी पत्र लेकर आई, जिसमें उन्होंने लिखा, मेरे दो बेटे हैं, बड़ा बेटा कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहा था, छोटा बेटा नीट की तैयारी कर रहा था। 5 साल दोनों बेटों ने प्रयास किया पर कहीं पर कुछ नहीं हुआ। हम छोटी सी जगह में रहते हैं पर हमारे बेटों ने ऐसा सपना देखा कि हम बड़े ऑफिसर बने, पर चयन न हो पाने के कारण दोनों बेटे हार गए और अब प्रयास नहीं करेंगे ऐसा कहने लगे। पर मैंने मेरे दोनों बच्चों को कथा सुनने को कहा। हम आपको पहले नहीं सुनते थे, पर जब से आपकी कथा सुनी तब से लगातार सुनना शुरू किया। बेटों का मनोबल बढ़ा, उन्होंने चौगुनी मेहनत करना शुरू किया और रोज़ जल चढ़ाते और एग्ज़ाम से पहले बेलपत्र की बीच वाली पत्ती में शहद लगाते हुए उन्होंने एग्ज़ाम दिया। मेरे बड़े बेटे की रेलवे में जॉब लग गई है, छोटा बेटा डॉक्टर बन रहा है, उसी का आभार व्यक्त करने हम कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं aaj ki katha की सातवीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, कई लोग कहते हैं कि भोलेनाथ के मंदिर में जल चढ़ाने से क्या होता है, तो उन्हें पता होना चाहिए जिन हाथों से भोलेनाथ के मंदिर में जाकर shivling पर जल चढ़ाया जाता है वह हाथ भोलेनाथ किसी दूसरे के सामने नहीं फैलाने देते और उस हाथ को थाम कर भोलेनाथ उन्नति की ऊंचाइयों में ले जाकर छोड़ देते हैं। बस आपका विश्वास प्रबल होना चाहिए। बढ़ते हैं aaj ki katha की आठवीं विशेष जानकारी की ओर। सरिता मिश्रा जी पत्र लेकर आए, जिसमें लिखा, डॉक्टर के हिसाब से संतान का सुख नहीं था। 7 साल इंतजार किया, 8 साल निकल गए पर संतान सुख नहीं हुआ। बड़े बड़े शहरों में जाकर भी इलाज कराया पर कहीं से कोई लाभ नहीं हुआ। मेरे भाई की बहू ने मुझे कहा कि बुआ एक काम करो, आप सोमवार की अष्टमी में सफ़ेद आंकड़े की जड़ का प्रयोग करो, साथ में पशुपतिनाथ व्रत भी करना। मैंने सोमवार की अष्टमी में सफ़ेद आंकड़े की जड़ शंकर भगवान के मंदिर में जाकर कमर में बांध ली। पति पत्नी भगवान की भक्ति करने लगे और बाबा की कृपा से मेरा गर्भ ठहर गया और 8 वर्षों के बाद मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है। उसी का आभार व्यक्त करने हम कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं aaj ki katha की नौवीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, पितृपक्ष श्राद्ध का समय यह बिल्कुल भी गलत नहीं है। अगर कोई गलत कहता है तो आप उसकी बात ना सुने, क्योंकि आप अगर कोई काम शुरू भी करना चाहते हैं इस पक्ष में तो कोई कहेगा कि मत करो, बल्कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप कोई नया काम इस पक्ष में शुरू करना चाहते हैं तो आप शुरू कर सकते हैं। इस पक्ष में आपको देवताओं के साथ साथ आपके पितरों का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है और आपको सफलता देखने को मिलती है। बढ़ते हैं aaj ki katha की 10वीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, शिव महापुराण की कथा कहती है पितरों की 3 बेटी हैं, मैना, धन्या और कला। मैना ने माता पार्वती को जन्म दिया, धन्या सुनैना बनी जिससे सीता जी ने जन्म लिया, कला कीर्ति बनी जिनकी गोद में राधा जी ने खेला। अगर shraddh paksh बेकार होता तो क्या इन तीनों देवियों का कोई नाम स्मरण करता? ऐसा कभी नहीं होता, बल्कि यह तीनों देवियां पूजनीय हैं और इनके आशीर्वाद से मनुष्य तर जाता है। बढ़ते हैं aaj ki katha की 11वीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, इस shraddh paksh में कुछ करो या न करो, आपको गौ माता को रोटी जरूर खिलाना है, गौ माता को जल जरूर पिलाना है, भूखे को भोजन कराना है, प्यासे को पानी पिलाना है। यह आपको shraddh paksh में करना ही है। बढ़ते हैं aaj ki katha की 12वीं विशेष जानकारी की ओर। अंजलि जी पत्र लेकर आई जिसमें लिखा, मेरा आपसे एक प्रश्न है, ए महाराज जी, भगवान हमारे पास क्यों नहीं आते, डरते हैं क्या? इस पर गुरुजी ने कहा कि डर भगवान को नहीं लगता, अपनों को लगता है। जिस दिन शिव सामने आ जाएंगे आप सामना नहीं कर पाओगे। भोलेनाथ के गले का वासुकी अर्थात सर्प भी अगर आपके घर में प्रवेश कर जाता है तो आप सब घर से बाहर निकल जाते हैं, घर को खाली कर देते हैं। बढ़ते हैं aaj ki katha की 13वीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, कहीं जाना है तो आप विद्वान से पूछो, कोई शुभ कार्य करना है तो आप विद्वान से पूछो, कुछ शुभ मुहूर्त लेना है तो आप विद्वान से पूछो, मना नहीं करेंगे। पर शिव के पास जाना है, अगर एक लोटा जल चढ़ाने जाना है तो आपको अपने मन से पूछना चाहिए कि आपका कितना श्रद्धा और विश्वास है जाने के लिए। बढ़ते हैं aaj ki katha की 14वीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, shraddh paksh में 2 शिव महापुराण कथा होने वाली है, तो गुरुजी ने कहा है कि सभी जो घर पर कथा सुन रहे हैं या फिर पंडाल में कथा सुन रहे हैं, वह अपने पूर्वजों को कथा समर्पित करना चाहते हैं, पूर्वजों को पार लगाना चाहते हैं, पूर्वजों को तृप्त करना चाहते हैं, तो कथा सुनने का एक तरीका सभी को अपनाना है। आप फोटो लेकर कथा का स्मरण कर सकते हैं, कथा सुन सकते हैं, श्रवण कर सकते हैं, पर आप अगर फोटो लेकर कथा का श्रवण नहीं कर रहे हैं तो आप एक चावल के दाने को अपने हाथ में रखते हुए कथा का श्रवण कर सकते हैं। और कथा सुनने के बाद आप उस चावल के दाने को एक कटोरी, जिसे आपको अपने घर में पानी के परिंडे के पास रखना है, पानी के परिंडे से तात्पर्य है आपके किचन में वह पात्र जिसमें आप अपने पीने का पानी भर के रखते हैं, उसके पास आपको एक कटोरी रखना है और उस चावल के दाने को जिसे आपने कथा सुनने के समय अपने हाथ में रखा था उसे उस कटोरी में रख देना है।
पाँच दिन रोज आप कथा सुनेंगे, रोज एक एक चावल का दाना आपको उस कटोरी में डाल देना है। पाँच दिन की कथा जब आप सुन लेंगे, पाँच दिन पूर्ण हो जाएंगे, उसके बाद जब छठवां दिन होगा तो छठवां दिन सुबह आपको कटोरी के चावल के जो दाने हैं उसे आपको पंछी या फिर किसी जीव को खाने के लिए दे देना है। बस इतना ही करना है। इतना मात्र कर देने से आपके पितरों को महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होगा और वे तर जाएंगे। बढ़ते हैं aaj ki katha की पंद्रहवीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, जैसे आप कपड़े पहनते समय उन्हें झटक के पहनते हैं, वैसे ही आपको अपने मन से अहंकार अभिमान को झटक देना चाहिए। काम क्रोध आसक्ति को अपने से दूर कर देना चाहिए। इन सब चीज़ों से दूर हो जाएंगे, भ्रांतियों से दूर हो जाएंगे तो शिव आपको मिलेंगे ही, यह निश्चितता है। बढ़ते हैं सोलहवीं विशेष जानकारी की ओर। shraddh paksh की दूसरी शिव महापुराण कथा 26 सितंबर से 2 अक्टूबर तक नंदगांव नासिक में होगी। यह कथा का समय भी दोपहर के 1 बजे से 4 बजे तक रहने वाला है। बढ़ते हैं aaj ki katha की सत्रहवीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, हमारी 25 साल की शिव महापुराण निकाल कर सुन लो। इतने वर्षों में हमने कभी भी ऐसा नहीं कहा कि आप शंकर का पूजन नहीं करोगे तो भोलेनाथ क्रोधित हो जाएंगे, या फिर ऐसा भी नहीं कहा कि आप भोलेनाथ के पास नहीं जाओगे तो आपका कुछ अशुभ होगा, बल्कि हमने आपसे यह कहा है, आप जब भी भोलेनाथ के पास जाओ पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ जाओ तो ऐसे में आपको भोलेनाथ की कृपा निश्चित प्राप्त होगी। पढ़ते हैं aaj ki katha की अठारहवीं विशेष जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, सुर, सुरा और स्त्री, इन तीनों से व्यक्तियों को दूर रहना चाहिए, नहीं तो यह बर्बाद कर देते हैं। अगर कोई व्यक्ति पराई स्त्री के संपर्क में है तो उसका जीवन बर्बाद होना निश्चित है। सुरा से तात्पर्य यह है, अगर कोई व्यक्ति मदिरा का सेवन कर रहा है तो आपका जीवन बर्बाद होना तय है। बढ़ते हैं aaj ki katha की उन्नीसवीं जानकारी की ओर। गुरु जी ने कहा, आपके दारू, आपके मदिरा के नशे को दुनिया का कोई भी व्यक्ति नहीं छुड़ा सकता। आपके अंदर का ही बल, आप स्वयं अपने नशे को छोड़ सकते हैं, मदिरा को छोड़ सकते हैं। और नशा और मदिरा आप किसके लिए छोड़ रहे हैं? अपनी पत्नी के लिए, अपने माता पिता के लिए, अपने बेटे के लिए, अपनी बेटी के लिए, अपने परिवार के लिए। क्योंकि तुम्हारे नशे करने से सिर्फ तुम बर्बाद नहीं होते हो, तुम्हारा पूरा परिवार बर्बाद हो जाता है। क्योंकि नशा तुम करोगे पर तुम्हारे नशा करने से तुम्हारी माँ का भी कोई सम्मान नहीं करेगा, कहेगा कि इसका बेटा कैसा है, बेवड़ा है। पत्नी को भी सम्मान नहीं मिलता, बच्चों को भी सम्मान नहीं मिलता। लोग कहते हैं इसका बाप नशा करके पड़ा रहता है। सब तुम्हारे परिवार में उंगली उठाते हैं क्योंकि तुम्हारा मदिरा पीने का या फिर किसी अन्य चीज़ का नशा करने की आदत है। तो आपको नशे से दूर होने का स्वयं अपने अंदर से मनोबल बढ़ाना पड़ेगा और स्वयं आप ही अपना नशा छोड़ सकते हैं। बढ़ते हैं aaj ki katha की बीसवीं विशेष जानकारी की ओर। परमेश्वरी बाई जी पत्र लेकर आई जिसमें उन्होंने लिखा, मेरा बेटा दो साल से सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा था पर उसकी नौकरी नहीं लग रही थी। मंदिर हम जाते नहीं थे, ना ही जल चढ़ाते थे। पहली बार आपकी कथा सुनी, बेटे और हमने मंदिर जाना शुरू किया और बेटे ने कहा अब मैं नौकरी के लिए अप्लाई करूँगा और पूरी मेहनत के साथ परिश्रम भी करूँगा, मेहनत करूँगा और बाबा पर विश्वास रखूँगा। रोज़ बेटा जल चढ़ाता, छः महीने तक उसने जल चढ़ाया। इसके बाद एक भर्ती आई और बाबा की कृपा ऐसी हुई, मेरा बेटा बीएसएफ जम्मू कश्मीर में पोस्ट हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने में कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं aaj ki katha की इक्कीसवीं जानकारी की ओर। दौलत राम जी यादव जी पत्र लेकर आए जिसमें उन्होंने लिखा, मैं मंदिर नहीं जाता था, शिव पर विश्वास नहीं था, मेरी पत्नी आपकी कथा सुना करती थी, मुझे मंदिर जाने के लिए उसने सिखा दिया। मंदिर जाते आपकी कथा सुनते, मन में एक बात थी, अगर बाबा मेरे भंडार भर देते हैं, मेरी कामना पूरी कर देते हैं तो मैं पांच कथा पंडाल में सुनूंगा। मेरे को अनुकंपा नियुक्ति लगी, पर मैं पक्का नहीं हो रहा था, ना ही मुझे उसमें पदोन्नति मिल रही थी। मैंने पांचवी कथा जैसे ही पंडाल में सुना, उसके बाद मेरी तुरंत पदोन्नति हो गई और मैं पक्का हो गया। उसी का आभार व्यक्त करने में कथा पंडाल में आया हूँ। बढ़ते हैं aaj ki katha की बाईसवीं और अंतिम जानकारी की ओर। aaj ki katha का बिल्कुल नया और विशेष उपाय इस प्रकार है। गुरुजी ने कहा, आपको अपने पितरों को तृप्त करने के लिए और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए इस shraddh paksh में आपको एक सरल और आसान उपाय करना है। यह उपाय करने के लिए आपको दो चावल के दाने, मतलब दो अक्षत के दाने और एक कलश जल की आवश्यकता होगी। उपाय काफ़ी सरल और साधारण है, ध्यान से सुनिएगा। सोलह दिन के श्राद्ध में आपको किसी भी दिन से आप यह उपाय करना चालू कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। आपको एक चावल का दाना सबसे पहले shivling के ऊपर अर्पित करना है, दूसरा चावल का दाना आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर अर्पित करना है। इसके बाद आपको जल चढ़ाने की शुरुआत सबसे पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान से करना है। इसके बाद आपको shivling के ऊपर पूरा जल चढ़ा देना है। जल चढ़ाते समय आपको अपना नाम और गोत्र बोलते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए जल चढ़ाना है। इसके साथ ही गुरुजी ने कहा, जिसे अपना गोत्र नहीं पता है वह भोलेनाथ का नाम लेते हुए जल अर्पित कर सकता है। गौरी शंकर या फिर ओम नमः शिवाय या फिर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए वह जल अर्पित कर सकता है। आप shraddh paksh के बचे हुए दिनों में यह उपाय कर सकते हैं। मात्र इतना कर देने से आपके पितृ तृप्त हो जाते हैं और आपको आशीर्वाद प्रदान करके चले जाते हैं। इस वीडियो में बताए गए उपायों से संबंधित अगर अभी भी आपके मन में कोई प्रश्न है तो वे प्रश्न आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, aaj ki katha से आपको आनंद की प्राप्ति हुई हो, तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य टाइप कीजिएगा। व्हाट्सएप में जुड़ना चाहते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है, तो व्हाट्सएप चैनल की लिंक भी मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।